कुछ ही दिन पहले मैंने
कहाँ रख दिया?
आपको एक पत्रकार वार्ता के जरिए राजस्थान के IT department का तकरीबन 3,500 करोड़ के गबन की जानकारी दी थी, घोटाले की जानकारी दी थी। 5-1 हजार और 3,500 करोड़ का उस दिन बताया था, 1,500-1,500 करोड़ का गबन का घोटाले का मामला मैं आज आपके सामने रखना चाहता हूं। IT sector का है और कल ईडी में जाकर यहीं जयपुर में जो ईडी का दफ्तर है,
आप ऐसे ही बोल लो सर, ऐसे ही बोल।
ईडी का जो दफ्तर है,
नहीं, इसको हटा दो आप, वैसी आवाज़ बुलंद है, दिल्ली तक जा रही है।
नहीं, उसमें IT के 5,000 करोड़ के घोटाले का प्रकरण जयपुर के ईडी के दफ्तर में प्रस्तुत करेंगे, दर्ज कराएंगे। आज कुछ चौंकाने वाली जानकारी आपको दे रहा हूं। सीएम के एक रिश्तेदार हैं जिसका नाम राजेश सैनी है, राजकॉम्प में मैनेजर के पद पर कार्यरत हैं। ये सीएमओ मैनेजर राजकॉम्प जो सीएमओ और सीएमआर में IT का सारा कार्य संभालते हैं। सीएमओ और सीएमआर का IT से रिलेटेड जो सारे खर्चे का भुगतान है, राजेश सैनी अपनी बेटी रुचि के नाम से उठा रहे हैं। रुचि कानूनन राजकॉम्प में कार्यरत अधिकारी अपनी बेटी को कार्य नहीं दे सकता, ये पूर्णतया नियम विरुद्ध है और एक बड़ी कंपनी है डॉट नाम की, जिसके थ्रू करोड़ों का भुगतान इस राजकॉम्प के अधिकारी ने जो CMR में बैठता है फर्जी भुगतान उठाया है। और मैं कुछ बाकी के फर्जी जानकारी आपको देना चाहता हूं। Number 1, tender reference number F46, ये कोई है supply, installation and maintenance of RF links and outdoor Wi-Fi access point across Rajasthan on rate contract under Rajnet project e-tendering. Rajasthan भर में वाईफाई इन्होंने इंस्टॉल किए थे और शुरू में ये टेंडर 160 करोड़ के थे, जिनको बढ़ा के 235 करोड़ कर दिया और दो कंपनी को टेंडर दिए, एक हिमाचल फ्यूचरिस्टिक प्राइवेट कंपनी और रेलटेल इंडिया, ये सरकारी कंपनी है। कुल अमाउंट इसकी 235 करोड़ थी टेंडर की। एक वाईफाई की कीमत थी 13 लाख और इसके लिए एडवांस पेमेंट दे दिया था 60%, 5,700 22,500 डिवाइस लगाने थे पूरे राज्य में और लगाए 5,770 अब मई 2022 तक 5,770, यानी 72 करोड़ के डिवाइस लगाए और राजकोप ने 141 करोड़ का भुगतान कर दिया। 785 करोड़ रुपए इस कंपनी के पास है। अब ये 6% का ब्याज भी लगा है सरकार के पैसे का, कम से कम तो 70 लाख रुपए प्रति माह का ये ब्याज भी लगा रहे हैं। इसमें एक महत्वपूर्ण बात यह है, इलेक्ट्रॉनिक जो आइटम्स हैं उनका इनकम टैक्स के नियमों के हिसाब से 40% होता है। या 3 साल बाद जो ये 22,500 वाईफाई के पॉइंट लगाने थे, जिसकी टेंडर 235 करोड़ के किए थे, वो किसी काम के नहीं रह गए और वो ऑब्सोलेट हो गए। इसमें एक बात महत्वपूर्ण ये है कि आइटम्स वेंडर्स के गोदाम में गए और उसको सर्टिफाई नहीं करा। वेंडर की रिपोर्ट इनका दिया गया 60% एडवांस, और जैसा मैंने बताया 22,500 वाईफाई पूरे राजस्थान में लगाने थे, जिनका पूरा कर दिया। ये एक घोटाला है जो मैंने आपकी जानकारी में दिया है। दूसरा, ये वाईफाई का घोटाला था। दूसरा है मैन पावर का। मैन पावर में एक कंपनी है भारत सरकार की, निक्सी, NICSI। राजकॉम्प निक्सी को अपनी आवश्यकता बढ़ाता है, बताता है कि इतना मैन पावर चाहिए और उसके आधार पर 100% भुगतान कर दिया जाता है राजकॉम्प द्वारा। इसमें भुगतान किया गया, उससे बहुत कम लोग लगाए गए, जानबूझकर इसका रिकॉर्ड नहीं रखा गया कितने लोग लगाए गए। यहाँ योग्यता के हिसाब से नहीं लगाए गए, फिर भी प्रति व्यक्ति 4 लाख रुपए महीने का भुगतान किया गया, 4 लाख रुपए में, जिनकी कोई आवश्यकता नहीं थी। इस पर CAG ने भी पैरा बनाया है। इसमें एक उदाहरण दूंगा, ज़्यादा बताने की बहुत लंबा हो जाएगा। इसमें एक उपनिदेशक है प्रद्युम्न दीक्षित IT में, जिसने अपनी एक कंपनी बना रखी है ओरियन प्रो। उस वो नाम की कंपनी के द्वारा आदमी लगाता है, जिसमें अपनी घरवाली को भी लगा रखा है और घरवाली को 1,60,000 भुगतान करता और उपस्थिति खुद ही वेरीफाई करता है, वो आती नहीं है, वो रहती है। और पूछा गया इसको लगाया, इसकी जांच नहीं। 4 लाख रुपए महीने कब से दे रहे हैं इसकी जानकारी इन्होंने नहीं दी। और एक डिप्टी डायरेक्टर लेवल के अधिकारी ने, ये मैं कागज लेके आया हूँ, खुद की घरवाली का 1,60,000 प्रति महीने का भुगतान किया और कर रहा है प्रति माह। वो जाती भी है कि नहीं जाती, इसका जब पूछा तो राजकॉम्प मना करता है कि हमारे पास इसका रिकॉर्ड उपलब्ध नहीं है, आरटीआई की ये सूचना हमारे पास है। ऐसे ही ये जो मेन पावर लगा रखा है, ये भ्रमण करते हैं, IT के काम को देखते हैं। मैंने पहले भी जानकारी दी थी, तो ट्रैवल एंड अकोमोडेशन राजस्थान में हो तो प्रत्येक व्यक्ति को 2,61,000 का भुगतान किया जाता है, और अगर आगरा चला जाए या राजस्थान से बाहर चला जाए तो 4,95,000 का भुगतान एक दिन का, एक दिन पर डे। कागज है मेरे पास पर डे।
IAS को भी नहीं मिलता।
हाँ, चीफ सेक्रेटरी को नहीं मिलता, राष्ट्रपति जी को, राज्यपाल को नहीं मिलता। इस प्रकार से करोड़ों रुपए की लूट IT के इन अधिकारियों द्वारा की जा रही है। इसमें DOIT ने 1 करोड़ 10 लाख का भुगतान किया इनको, और राजकॉम्प ने 338 करोड़ का हिसाब भुगतान किया। लेकिन मैन पावर कौन कौन लगाए ये राजकॉम्प पर सरकार बताने को लिए तैयार नहीं है। कब किसको कितना किया कितना किया वो तो मैं आपको बता रहा हूँ। 4 लाख किया, 2,61,000 किया, 4,95,000 किया। इसी प्रकार से मैं पहले जो आपको बताया था कि चाइना से मशीनें, पॉस मशीन खरीदी गई, तो एक मंत्री जी का बयान आया था कि ये झूठ है, गलत है, आप ढंग से ले लेना। मशीन चाइना की है और ऊपर लेबल लगा दिया मोबियोसिन, अपने देश का लेबल। ये पकड़ पकड़, और ये पूरा जब अंदर से मैन्युफैक्चर
माइक रहने दो वैसे।
तो पूरा चाइना का अंदर का ये ढांचा पूरा एक एक पार्ट का, और ये लिखा हुआ चाइना,
भैया एक बार हाथ।
चाइना, ये चाइना, और इस पे लेबल चाइना की मशीन है, लेबल यहाँ का लगाकर करोड़ों के न्यारे बारे किए। ये कंपनी का नाम है जुयाल याओयंग इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी कमे लिमिटेड, चाइना। ये चाइना का पता दे रखा है। उस कंपनी से जो समझौता हुआ इसकी कॉपी है, और लेबल अपने यहाँ का लगाकर करोड़ों का कारोबार IT department ने किया है। ऐसे ही RASS, जिसमें पुलिस की गाड़ियों में GPS का डिवाइस लगता है, मैं भी उक्त फर्म प्रिसाइज एवं एक अन्य फर्म KK electronics ने फर्जी दस्तावेजों के आधार पर टेंडर लिए, जिस पर शिकायत करने के बाद भी आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। ऐसे ही OFC cable बिछाने के लिए एक firm Shyam Kripa network private limited ने किए, उस भी और मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर से दस्तावेज वेरीफाई भी नहीं थे, और इसको OFC cable बिछाने के करोड़ों के काम दे दिए। इसी प्रकार DOIT and CMRISL ने ई मित्र प्लस मशीन में घोटाला किया है, IT day घोटाला हुआ है। कुल मिलाकर ये पर्टिकुलर करीबन 1,500 करोड़ का घोटाला है। इसकी शिकायत एसीबी को की थी, लेकिन एसीबी में कोई भी कार्रवाई नहीं हुई। और आपकी जानकारी में आया होगा कि दिसंबर 2019 में एक डिप्टी डायरेक्टर कुलदीप यादव को पकड़ा था एसीबी ने। पकड़ में तो नहीं आया था, भाग गया था। 27/12/2019 को उपनिदेशक कुलदीप यादव के विरुद्ध एसीबी द्वारा एफआईआर नंबर 400/2019 भारी भ्रष्टाचार को लेकर दर्ज कराई थी। श्री यादव उस समय राजनेट में वाईफाई के इंचार्ज थे, जिसका भारी घोटाला मैंने आपको बताया है। उसके अकूत संपत्ति एसीबी को मिली थी, जिसमें करीबन 1.5 करोड़ का खुद का फ्लैट, उसमें 1 करोड़ इंटीरियर का कार्य, 50 लाख रुपए की एफडी, वेतन के अलावा 90 लाख रुपए मिले। जांच के दौरान ये फरार हो गए और अंत में सरकार के कहने पर इसमें एफआर लगा दी एसीबी ने। और इस समय कुलदीप यादव डिप्टी डायरेक्टर से जॉइंट डायरेक्टर के पद पर कार्य कर रहा है। वाईफाई में जो मैंने घोटाला बताया है उसके इंचार्ज थे और ऑलरेडी एसीबी में मुकदमा दर्ज है, एफआईआर नंबर है 400/2019। इसको क्लीन चिट दे दी, प्रमोशन भी दे दिया। मैं आप लोगों को कहा था कि इसमें मुख्यमंत्री जी सीधे इन्वॉल्व है, ये मैं आरोप लगा रहा हूं, क्योंकि एक तो मुख्यमंत्री के रिश्तेदार मैंने बता दिए, एक प्रकरण ऐसा बता दिया जिसमें एफआईआर लगा दी वाईफाई के घोटाले में होने के बाद भी, और एक दो प्रकरण जो मैंने आपको बताए थे पहले उसको दोहराना चाहता हूं। तमाम शिकायत की प्रवाद संख्या 281/2019 एवं प्रवाद संख्या को पीसी एक्ट की धारा 17(1) के अंतर्गत की अनुमति के लिए निदेशक ने राज्य सरकार को पत्र दिया था, लेकिन राज्य के गृहमंत्री एवं IT मुख्यमंत्री हैं, इन्होंने जांच की अनुमति नहीं दी और वो जांच की अनुमति नहीं दी, वो पत्र भी मैं आपको बता देता हूँ। 30 जनवरी 2021 का पत्र जो भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो को राजस्थान मुख्यमंत्री जी की अप्रूवल के बाद 30 जनवरी 2021। दूसरी मना में लिखा है, भ्रष्टाचार निवारण संशोधन अधिनियम 2018 की धारा 17(1) के अंतर्गत परिवाद जांच योग्य नहीं पाया गया है, सक्षम स्तर पर अनुमोदित करवा लिया गया और यानी कि मुख्यमंत्री से अनुमोदित कर, जिसकी आप लोगों को दे। तीसरा है 13 अप्रैल 23 का जो महानिदेशक को सूचना दी है कि किसी भी प्रकार से राजकोष को हानि पहुंचाने, पद का दुरुपयोग करने नहीं पाए जाने के आधार पर भ्रष्टाचार निवारण संशोधन अधिनियम 2018 की धारा 17(1) के अंतर्गत परिवाद अनुसंधान जांच पाया गया है। ये सक्षम मुख्यमंत्री से अनुमोदित गया है। 3,500 का पहले का, 1,500 का आज का, 1000 करोड़ का ये IT का गबन है। और इसकी शिकायतकर्ता जो मेरे को शिकायत था उसको कल मैं ईडी दफ्तर ले जाऊंगा और ले जाके मुख्यमंत्री जी के खिलाफ और संबंधित जो एक्सपर्ट हैं जिन्होंने घोटाला किया उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराएंगे। पहले एक बात आई थी, अखिल अरोड़ा है क्या? अखिल अरोड़ा ने टेंडर पर हस्ताक्षर किए है या नहीं, मैं सीधा उन पर आरोप नहीं लगा सकता, ये जांच का विषय है। लेकिन मुख्यमंत्री ने एसीबी के लिखे पत्र की मनाही करके सीधा इन पूरे IT cell के deputy director, joint director, additional director और एफआर लगा के मुकदमों में मुख्यमंत्री ने बचाया है। और मुख्यमंत्री के रिश्तेदार भी इसमें जो मैंने कंपनी बताई उसके जरिए करोड़ों की कमाई कर रहे हैं।
कर करके कल FIR में दे देंगे।
डॉक्टर साहब, परिवादी को लेकर के जाएंगे तो FIR आप लिखवाएंगे या
नहीं, मेरा नहीं होगा,
जाएंगे परिवादी?
मैं तो कि पहले रीट का पेपर का भी मैं परिवादी को वहां लेकर गया था ईडी ऑफिस, आप भी बहुत लोग गए थे। पहले जब रीट का घोटाला हुआ था तो उस रीट के घोटाले को लेकर मैं परिवादी को लेकर ईडी ऑफिस गया था, जहां आप भी पहुंचे थे, पुलिस भी पहुंची थी। मैंने सांकेतिक धरना भी दिया था, जो रात को ईडी के आश्वासन के बाद हम वहां से हट गए थे। उस रीट में पूरे प्रमाण थे जिसके आधार पर डीपी जारौली को बर्खास्त किया था, प्रदीप पाराशर को गिरफ्तार किया था, रामकृपाल मीणा को गिरफ्तार किया था। लेकिन मगरमच्छ हैं तो 3-4 MLA हैं और पकड़ा गया उसी शिकायत के आधार पर।
पलटवार करते हुए कहा कि द्वेष की राजनीति नहीं होनी चाहिए, विंडिक्टिव पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए।
मैं मुख्यमंत्री जी एक तरफ तो ये कह रहे हैं एसपी को भी पकड़ रही है, कलेक्टर को भी पकड़ रही है, पेपर लीक कर रहे हैं उनको भी पकड़ रही है। तो अगर ईडी उनको सहयोग करने आ गई, उनको काले धन का पता करने आ गई, पीएमएलए का मुकदमा बनता है ईडी की नज़र में, तो उस पर कार्रवाई। ये एक साल पुराना मामला है, आपको पता है एक साल पहले हम ईडी के दफ्तर गए थे और ईडी तैयारी के साथ आई है, जो इसलिए आई है कि आपको पता है डीपी जारौली को बर्खास्त किया और आज तक उससे पूछताछ नहीं की। पूछताछ करना तो दूर की बात, उसको क्लीन। जो एमएलए के नाम मैंने बताए, जिन मंत्रियों के नाम बताए, दोबारा सुभाष गर्ग का मैंने बताया, टुटासरा जी पे भी मैंने अप्रोक्स रूप से नाम लिया था, किसके जरिए गड़बड़ हुआ, प्रिंटिंग प्रेस था, सीएमओ तक भी कुछ मैंने बताए थे, तो उनसे किसी से पूछताछ नहीं की, एसओजी गई। बल्कि मैंने यहाँ तक कहा था, जो सही निकलेगा कि एसओजी के ही खुद पेपर लीक करवा रहे हैं, पेपर अपने रिश्तेदारों को पढ़ा रहे हैं, दोषियों को फंसा रहे हैं, दोषियों को बचा रहे हैं, एसओजी के जांच अधिकारी पैसे ले रहे हैं, वो प्रमाण भी तो एसओजी भी शिकंजे में आएगी और ये जो एमएलए मंत्री है, मेरी समझ में जो प्रमाण दिए उसके आधार पर ये शिकंजे में आएंगे। तो इससे मुख्यमंत्री जी को परेशानी नहीं होनी चाहिए।
सर, पेपर लीक क्या
भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस की बात कहते हैं, तो मैंने कागज दे दिए ये IT department के, इसमें कितने कितने गड़बड़ हुए आपके सामने, तो मुख्यमंत्री जी इसमें जांच क्यों नहीं कराना चाहते? उन्होंने एसीबी को जांच करने के लिए मना क्यों कर दिया? इसलिए मुख्यमंत्री जी और उनकी सरकार, सरकार के एमएलए मंत्री, बड़े अधिकारी अब फंसने वाले इस काले धन की कमाई में, इसलिए वो चुनाव का बहाना ले रहे हैं।
किरोड़ी जी, पेपर लीक का आरोप गुजरात में भी लगा था, तो क्या ईडी को गुजरात भी जाना चाहिए जांच करने के लिए?
गई होगी। मेरे को तो राजस्थान से मतलब है, मेरा राजस्थान नहीं लूटना चाहिए। जहां मुख्यमंत्री कहता है मैं गांधीवादी हूं और कहता है ईमानदार हूं, जीरो टॉलरेंस पर मैं काम करता हूं। यहाँ बिजली में घोटाला यहाँ पर है, कोयले की खरीद में यहाँ पर घोटाला है, जेजेएम में यहाँ पर घोटाला है, खानों में यहाँ पर घोटाला है, अवैध खान वहाँ बंद करा के आया हूँ सवाई माधोपुर में, चप्पे चप्पे पर घोटाला है। और अब की तो सत्ताधारी दल के प्रत्येक एमएलए को गहलोत साहब ने उस संबंधित विधानसभा क्षेत्र का मुख्यमंत्री बना दिया। जब भी तो आपको पता है बीकानेर में एक मंत्री ने कलेक्टर को गेट आउट कह दिया और दौसा में एक मंत्री ने जिला परिषद के सीईओ को गेट आउट कह दिया। तो ये ब्यूरोक्रेसी के साथ आपस में जिस ढंग का इनका तालमेल चल रहा है और तनाव चल रहा है, वो राजस्थान की जनता उसमें मिलके कौन सत्ताधारी दल के लोग राजस्थान की जनता को लूट रहे हैं। राजस्थान के 1 करोड़ 12 लाख लोगों के पेपर के मामले में ठगी की है। माननीय मुख्यमंत्री जी, आपको चिल्लाना नहीं चाहिए, आपको बौखलाहट में नहीं आना चाहिए। जो काला पैसा वैसे कमाया है जैसे वेस्ट बंगाल में पार्थ चटर्जी ने कमाया था, वो पैसा यहाँ ईडी मुंह से खाया हुआ नाक से निकलवा लेगी। जब देखना गहलोत साहब क्या क्या कबाड़ा आपके लोगों ने किया है। और अब तो ये स्पष्ट है कि 2 एफआईआर जिनकी परमिशन एसीबी चाहती थी, जिसमें 3,500 करोड़ का है और 1.5 का मैंने बता दिया, जिसमें एक में दर्ज मुकदमे में आपने एफआईआर लगा दी और उसका डीडी जेडी उल्टा प्रमोशन दे दिया एफआईआर लगा के, तो ये भी हम ईडी को देंगे, ऐसा मेरा कहना है। मुख्यमंत्री जी को राजनीतिक भाषा नहीं बोलनी चाहिए, भ्रष्टाचार को खत्म करना है तो चुप बैठ जाओ, वरना आप आप मुख्यमंत्री जी आपको भी जला देगी।
किरोड़ी जी, आपने जो संभावना जताई थी ईडी आएगी और कुछ नाम बताए थे आपने, वो तकरीबन सारी बातें जो है सही होती जा रही हैं।
जो नाम मैंने बताए थे उनसे बढ़ के ईडी ने नाम पता कर लिए।
तो क्या उन पर जल्दी कार्रवाई
जो मीडिया को मेरी समझ में वो तो उनकी क्या व्यवस्था ईडी की, वो आपको जानकारी दे देगी। 5000 करोड़ का स्पष्ट IT के जो अधिकारी हैं, ज्वाइंट डायरेक्टर लेवल के, डिप्टी डायरेक्टर लेवल के, प्रोग्राम हमारे
भ्रष्टाचार के खिलाफ जो ये आंदोलन और ये बातें कर रहे हैं, इसको आप कैसे देख रहे हो? 11 तारीख को सचिन पायलट
देखो सचिन पायलट भी बात कर रहे हैं, वो धन्यवाद के पात्र हैं। राजेंद्र गुढ़ा भी कर रहे हैं, वो धन्यवाद के पात्र हैं। हेमराज जी ने भी कही थी, वो धन्यवाद के पात्र हैं। हरीश चौधरी भी कहते हैं, वो धन्यवाद के पात्र हैं। जितने भी कांग्रेस के लोग भ्रष्टाचार के खिलाफ बोल रहे हैं वो उनको बोलना चाहिए। और पता नहीं मेरे समझ में नहीं आ रही, 30 तारीख को, 30 मई को पायलट साहब भ्रष्टाचार के खिलाफ यात्रा करने वाले थे, उन्होंने क्यों निरस्त कर दी वो तो वही जाने। लेकिन हम इस IT के घोटाले और जेजेएम में करीबन 15,000 करोड़ के घोटाले के कागज़ कुछ ही दिनों में मैं आपके सामने लाऊंगा। तो मैं पायलट साहब से कहूँगा कि हम पदयात्रा उनके साथ करने के लिए तैयार हैं, अगर वो राजी हैं तो मिलजुल के दोनों दलों के सभी जाति धर्म के भाई भ्रष्टाचार के खिलाफ तो बहुत अच्छा होगा। धारीवाल का भी 5-10 हजार करोड़ का घोटाला आपके बीच में कुछ
दोनों भाजपा
भाजपा
और पायलट।
मैं कह रहा हूँ, पार्टी नहीं कह रही, मैं तो ये कह रहा हूँ पायलट साहब चुप क्यों हो गए? पायलट साहब अगर शुरू होते हैं IT के इस घोटाले का, IT के घोटाले की बात कर रहा हूँ मैं, 5,000 करोड़ का घोटाला पायलट साहब और गहलोत के राज में ही हुआ है। तो अगर वो इसके लिए पदयात्रा करते हैं तो मैं उनके साथ हूँ। मैं मान लो आपकी सुविधा बता दूँ, वहां भी धरना दे।
अच्छा डॉक्टर साहब, सवाल ये था कि ये घोटाला है और घोटाले की जांचें एसओजी, सीबीआई जैसी संस्थाएं करती आई है। आप मनी एजेंसी के पास क्यों जा रहे हैं?
मैं इसलिए जा रहा हूँ कि आपको पता है, एक मैंने एफआईआर बताई 400/2000 एसीबी की क्लियर कट प्रमाण थे, फिर भी उसमें एफआईआर लगा दी एसीबी ने। दो एफआईआर वो हैं जो एसीबी परमिशन चाहती थी 17A के तहत, तो गृह मंत्री ने उसमें परमिशन नहीं दी, तो गृह मंत्री जो राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराएंगे क्योंकि उन्होंने परमिशन नहीं दी, भ्रष्टाचार के मामले को दबा दिया।
नहीं, लेकिन ये तो ईडी का काम नहीं है ना डॉक्टर साहब।
इसमें काला धन आया है ना, काला धन आया है, काला
मनी लॉन्ड्रिंग हो गई।
धन के कागज कल हम ईडी को दे देंगे, उस समय आपको बता देंगे ये इतना इतना काला धन ये यहाँ से गया, यहाँ से आया, ये आज वो सारा बताना मजमून देने से पहले कल मजमून देंगे, जब आपको वो पूरा कागज थमा देंगे, ईडी का जो परिवाद है वो उसमें आप छाप देना, वो पीएमएलए बनता है, इसलिए कल हम प्रकरण ईडी के सामने ले जाएंगे।
किरोड़ी जी, जब पूनिया जी प्रदेश अध्यक्ष थे आपने बयान,
12 बजे ठीक रहेगा, 12 बजे तक आप तैयार हो जाओगे ईडी के दफ्तर।
हाँ हाँ, ईडी के दफ्तर
किरोड़ी जी जब पूनिया जी प्रदेश अध्यक्ष थे आपने कहा था कि अगर बीजेपी ढंग से पेपर लीक के मुद्दे पर विरोध करती तो गहलोत सरकार को घुटनों के बल ला देती।
अब हम घुटो
अब वहां पर अब प्रदेश अध्यक्ष बदल चुके हैं, पर अभी भी आप अलग से ही इस मुद्दे पर, पेपर लीक के मुद्दे पर मोर्चा बुलंद करते हुए, तो अभी नाराजगी कायम है आपकी पार्टी के?
ना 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 ना, हमने हमने ना ना कोई नाराजगी नहीं है। आज प्रदेश अध्यक्ष जी थे नहीं, प्रदेश अध्यक्ष जी बाहर चले गए थे, राठौड़ साहब भी नहीं थे, वो बाहर चले गए थे। तीनों को पत्रकार वार्ता इस मामले में करनी थी, वो बाहर हैं और वहाँ इसी समय एक पत्रकार वार्ता हो रही है प्रधानमंत्री जी के कोई कार्यक्रम के संबंध में, इसलिए मैंने यहाँ के पत्रकार वार्ता कर दी, जानकारी दे दी। और हम इस मामले से दूसरे भ्रष्टाचार को लेकर 13 जून को जयपुर जिला और जयपुर शहर के हजारों कार्यकर्ता सचिवालय और योजना पर घेराव करेंगे और 14 तारीख को सारे एमएलए और सारे सांसद योजना भवन पर धरना देंगे। ये कार्यक्रम तय हो चुका है।
डॉक्टर साहब, ये ashok gehlot जी और कांग्रेस कहती रही है कि चुनाव आ गए इसलिए अब ईडी आ रही है, पहले क्यों नहीं आई ईडी?
ईडी पहले आई थी ना बीच में, ईडी भी आई थी, इनकम टैक्स भी आया था, राजेंद्र गुड़ा गए थे, धर्मेंद्र राठौड़ के वहां पर से वो जो घोटाले की पुस्तक थी उसको ले गए, फाड़ के फेंक दी। अब जांच करते करते पूरी जानकारी लेते लेते अब ईडी आ गई। ईडी तो कभी भी आ सकती।
कार्रवाई तो कुछ हुई नहीं, लेकिन भाई साहब कोई कार्रवाई नहीं हुई उस पर, तो प्रताप सिंह खचरियावास
उसमें कागज गायब कर दिए थे ना, उसमें जो फेयरमाउंट है, फेयरमाउंट का जो घोटाला है जिसमें वैभव गहलोत के शेयर्स हैं, साझेदारी है, आपको तो उसकी पत्रकार वार्ता पहले कर लो।
आप तो करते रहो सर, बिल्कुल तैयार
जो है ना, ब्लैक मनी को वाइट मनी किया है गहलोत साहब के बेटे ने, वो कागज मेरे पास आ गए फेयरमाउंट के, तो आपको तो परसों ही कर ले फेयरमाउंट की, बोलो सारे पत्रकार।
कर लो कर लो कर लो,
कर लो भाई साहब।
फेयरमाउंट का स्पष्ट मामला जिसकी शिकायत मैं ईडी को कर आया हूं, प्रमाण सहित ईडी को कर आया हूं 8 दिन पहले, उस जो ईडी को शिकायत की है उसकी पत्रकार वार्ता परसों कर लेते हैं।
कल ही कर लो।
हाँ परसों
बोलो 1 बजे 3 बजे, आपकी सुविधा,
1 बजे।
1 बजे।
जिसमें गहलोत साहब के बेटे और उनकी एक कंपनी और गहलोत साहब की बहू, गहलोत साहब के खास यार रतनकांत जो फेयरमाउंट होटल को चला रहे हैं, जहां एमएलए रुके हुए थे, उसके सारे कागज मेरे पास आ गए और एक एफआईआर भी दर्ज करवा दी मैंने बड़ी मुश्किल से उसी दिन जिस दिन कोर्ट खावदा की दर्ज हुई थी,
हाँ,
कब करवाइए सब कुछ?
जिस दिन कोर्ट खावदा की दर्ज हुई थी।
अच्छा अच्छा।
तो बड़ी चिंता में कि एफआईआर कैसे दर्ज हो गई, आमेर थाने में दर्ज हो गई वैभव गहलोत के खिलाफ
कहाँ हुई सर ये एफआईआर?
तो उसमें आपने क्या बेसिस बनाया है कि काले धन को सफ़ेद करने के लिए?
कर रहा पीएमएलए बनता है, पीएमएलए का केस है।
ये सर?
तो कल तो ये ज्ञापन, कल तो ईडी को ज्ञापन, और परसों 3 बजे रखें, परसों 1 बजे वैभव गहलोत और उसके सहयोगी बिजनेसमैन रतनकांत शर्मा पे पीसी करेंगे, जो काले धन को सफेद करने में लगे हुए।
नहीं नहीं सर, 1 बजे। हाँ।
एफआईआर की कॉपी उपलब्ध है?
वैभव गहलोत एफआईआर की कॉपी लाऊंगा, जो मॉरिशस के रूट से पैसा ब्लैक से व्हाइट हो रहा वो लाऊंगा। 2013 में जो करीबन 112 करोड़ रुपए ब्लैक जो चुनाव में दिए थे वो लाऊंगा। 2018 में करीबन 150 करोड़ रुपए गहलोत साहब को रतनकांत शर्मा के जरिए आए थे वो लाऊंगा। कच्ची चीज नहीं दूंगा, पक्की दूंगा। तो ईमानदार मुख्यमंत्री की जानकारी मैं आपको परसों 1 बजे दूंगा।